दूर दराज के मुकाम पर रहने वाले दोस्तों, रिश्तेदारों के हालात मालूम करने और अपने हालात से उन्हें बाखबर करने का एक अहम वसीला ख़त है। ख़त लिखने का तरीक़ा कदीम ज़माने से चला आ रहा है। पुराने ज़माने में ख़त कबूतरों के ज़रिए भेजे जाते थे। धीरे धीरे ख़त पहुँचाने का एक निज़ाम कायम हुआ और घोड़ों और ऊँटों पर ख़ुतूत भेजे जाने लगे। फिर मोटर, रेलवे और हवाई जहाज़ों के ज़रिए भी डाक पहुँचाने का इंतज़ाम हुआ। हालात से बहुत जल्द वाकिफ़ कराने के लिए तार के ज़रिए पैगाम भेजने की मशीन ईजाद हुई। इस मशीन के ज़रिए चार दिन की ख़बर एक दो दिन में मिलने लगी। ख़त के साथ साथ दूर दराज के रिश्तेदारों से बातें करने और उनके हालात दरियाफ़्त करने के लिए टेलीफ़ोन ईजाद हुआ और आज के ज़माने में हम फोर जी मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं। मोबाइल के ज़रिए हम अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से बराह रास्त गुफ्तगू करते हैं। इसीलिए अब ख़त नवीसी का रिवाज कम हो गया है। प्यारे बच्चों, आज हम जमात चहारुम की दरसी किताब का सबक नंबर इक्कीस ख़त इस सबक को पढ़ेंगे।